नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ काफ़ी अच्छे होंगे। जैसा कि आप सभी को पता है कि वीडियो का एग्ज़ाम है वो बिल्कुल नज़दीक है, जिसके चलते हमारे पास दिन बहुत कम बचे हैं। इसीलिए राजस्थान का संपूर्ण राजस्थान GK का जो निचोड़ है वो आपके सामने मैं लेके आया हूँ दोस्तों। हिस्ट्री की दो क्लासें हमने ली, बेहतरीन क्वेश्चंस हमने डिस्कस किया आपके सामने। उसके बाद आज दोस्तों हम राजस्थान ज्योग्राफी आज जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो है दोस्तों जियोग्राफी, ठीक है, को हम डिस्कस करेंगे और बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास रहेगी। एक और ज्योग्राफी के ऊपर हम क्लास दोस्तों कल ज़रूर लेंगे, तो लगातार आप जुड़े रहिएगा। रात आठ बजे आपको ये क्लास देखने को मिलेगी। बेहतरीन क्वेश्चंस आज आपके साथ मैं डिस्कस करूंगा। पीडीएफ दोस्तों आपको मेरे Telegram चैनल पे मिल जाएंगे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। चलिए पहला प्रश्न आज का जो आपके सामने है, कह रहा राजस्थान में स्टील ग्रेड चूना पाया जाता है। राजस्थान में स्टील ग्रेड चूना पाया जाता है, कहाँ पर पाया जाता है? राजस्थान में जैसलमेर नागौर जिले में पाया जाता है। कहाँ पर पाया जाता है दोस्तों? जैसलमेर और नागौर जिले में पाया जाता है, ठीक है। अगला जो प्रश्न है आपके सामने वो है कि निम्न में से राज्य का वह स्थान, निम्न में से राजस्थान का वह स्थान कौन सा जिसे मारवाड़ का लघु माउंट आबू कहा, कहा जाता है, लघु माउंट कहा जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। राजस्थान का वह कौन सा स्थान है जिसे मारवाड़ का लघु माउंट कहा जाता है? किसे कहा जाता है दोस्तों बताओ, आपने इतनी तैयारी कर रखी है, किसे कहा जाता है? सी ऑप्शन सही करेंगे। पीपलूद बाड़मेर के अंदर एक स्थान है, उसे लघु माउंट कहा जाता है मारवाड़ का, ठीक है। तो सी ऑप्शन दोस्तों आप सही करेंगे, ठीक है। आगे देखिए अगला जो प्रश्न है कि राजस्थान किस भाग में शीत ऋतु कम ठंडी तथा ग्रीष्म ऋतु कम गर्म होती है तथा वायु में सदैव आर्द्रता की मात्रा बनी रहती है? बताइए किस भाग में शीत ऋतु में तो कम ठंडू, कम ठंडी, ग्रीष्म ऋतु में कम गर्मी, वायु में सदैव आर्द्रता बनी रहती है, कौन सा है बताओ दोस्तों? पूर्वी भाग, पश्चिम भाग, उत्तरी भाग या दक्षिणी भाग? <clears throat> आपका ऑप्शन होगा डी, दक्षिणी भाग वह स्थान है, ठीक है, दक्षिणी भाग। आगे बढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न है आपके सामने कि राजस्थान का वह आर्द्र जिला, राजस्थान का सर्वाधिक आर्द्र जिला राजस्थान के किस पठार के अंतर्गत आता है? किस पठार के अंतर्गत आता है बताइए दोस्तों।
अच्छा प्रश्न, सारे के सारे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आपके सामने मैं डिस्कस कर रहा हूँ। आर्द्र जिला आपको बताना है, सर्वाधिक आर्द्र जिला राजस्थान किस पठार के अंतर्गत आता है ये आपको दोस्तों बताना है। मालवा के पठार के अंतर्गत आता है। बी ऑप्शन दोस्तों आप सही करेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न इसी के साथ, तापक्रम में प्राय एकरूपता, अपेक्षाकृत अधिक आर्द्रता एवं सामयिक वर्षा राज्य के किस भूभाग की विशेषता है? राजस्थान का कौन सा भूभाग है जिसकी एकरूपता, अपेक्षाकृत अधिक आर्द्रता एवं सामयिक वर्षा एक विशेषता है, किस भूभाग की राजस्थान में, ये आपको दोस्तों बताना है, बताइए। <clears throat> तो इसका ऑप्शन होगा अरावली का पूर्वी भाग, अरावली का पूर्वी भाग, ठीक है। आगे चलिए, अगला प्रश्न है कि बस्सी तहसील जयपुर के चेनपुरा गांव की पहाड़ियों से कौन सी नदी निकलती है? बताओ। बस्सी तहसील है जयपुर में कि चेनपुरा गांव से की पहाड़ियों से कौन सी नदी निकलती है? कौन सी नदी निकलती है दोस्तों? मोरेल नदी निकलती है। कौन सी नदी निकलती है? मोरेल नदी निकलती है। अगला जो प्रश्न है, राजस्थान, मध्य प्रदेश एवं उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश में विस्तृत वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है? बताइए कौन सा भैया? <clears throat> राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य है। कौन सा है? राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य है। <clears throat> ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि देश के, देश में किस नस्ल के ऊंट सर्वाधिक पाए जाते हैं? बताओ दोस्तों, देश में किस नस्ल के ऊंट है वो सर्वाधिक अपने पाए जाते हैं? जैसलमेरी ऊंट पाए जाते हैं। कौन से? जैसलमेरी। ठीक है, आगे चलिए। अगला जो प्रश्न है कि अरावली पर्वत श्रृंखला में, अरावली पर्वत श्रृंखला में देवगढ़ राजसमंद के समीप स्थित पृथक निर्जन पहाड़ियों का ऊंचा टीलेनुमा भूभाग क्या कहलाता है? बताइए दोस्तों, क्या कहलाता है टीलेनुमा भूभाग? पिंड मांट का मैदान दोस्तों कहलाता है। क्या कहलाता है? पिंड मांट का मैदान कहलाता है। <clears throat> अगला प्रश्न आपके सामने है कि जलाशय के आसपास की पड़ती भूमि, जलाशय के आसपास की पड़ती भूमि जिस, जिसके वृक्ष आदि नहीं काटे जाते को क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है दोस्तों? मतलब प्रश्न बहुत ही उम्दा प्रश्न आपके सामने रख रहा हूं दोस्तों। क्या कहा जाता है? आगोर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आगोर। ठीक है, सी ऑप्शन दोस्तों आप सही करेंगे। <clears throat> अगला प्रश्न है, अक्टूबर नवंबर में राजस्थान के मानसून प्रत्यावर्तन के समय मानसूनी हवाएं या लौटते हुए मानसून के प्रवाह की दिशा क्या रहती है? अच्छा प्रश्न है, क्या रहती है दोस्तों बताओ, <clears throat> आना चाहिए सभी को। उत्तरी पश्चिम से दक्षिणी पूर्वी, यानी बी ऑप्शन दोस्तों आप सही करेंगे, उत्तर पश्चिम से दक्षिणी पूर्वी, ठीक है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं इसी के साथ। कह रहा है कि राजस्थान का वह अभ्यारण्य <clears throat> कौन सा है जो बाघ परियोजना यानी टाइगर प्रोजेक्ट के क्षेत्र में नहीं है, फिर भी वहां बाघ विचरण करते हैं? अच्छा क्वेश्चन है, बताओ दोस्तों कौन सा है। आपके सामने ऑप्शन मैं और कर देता हूँ, ये देखो चार ऑप्शन है, <coughs> बताओ दोस्तों कौन सा है। रामगढ़ विषधारी बूंदी के अंदर है। कौन सा अभ्यारण्य है? रामगढ़ विषधारी बूंदी के अंदर स्थित है। आगे चलिए, अगला जो प्रश्न है, राजस्थान के वे जिले जो काठिया गेहूं की कृषि, काठिया गेहूं की कृषि के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है, कौन से हैं? काठिया गेहूं की कृषि के लिए उपयुक्त है, सर्वाधिक उपयुक्त है, वे कौन से जिले हैं? काठिया गेहूं, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, बताओ। कोटा और उदयपुर, यानी बी ऑप्शन दोस्तों आप सही करेंगे यहाँ पर। अगला जो प्रश्न है, राजस्थान का सबसे बड़ा चिड़ियाघर जयपुर की स्थापना किसके द्वारा की गई? राजस्थान का सबसे बड़ा चिड़ियाघर जयपुर की स्थापना किसके द्वारा दोस्तों की गई है, आपको बताना है। तो सवाई राम सिंह के द्वारा स्थापना दोस्तों की गई थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी के साथ। अगला है, इंदिरा गांधी नहर के लिए शीतकाल में जल आपूर्ति को नियमित बनाए रखने हेतु व्यास नदी पर किस बांध का निर्माण करवाया गया? इंदिरा गांधी नहर के लिए शीतकाल में जल आपूर्ति को नियमित बनाए रखने के लिए व्यास नदी पर किस बांध का निर्माण करवाया गया, बताइए। पोंग बांध का निर्माण करवाया। किसका करवाया गया दोस्तों? पोंग बांध का। आगे बढ़ते हैं, राजस्थान के किसके द्वारा पशु जनगणना संपादित की जाती है? राजस्थान के में किसके द्वारा है वो पशु जनगणना है संपादित की जाती है, किसके द्वारा? राजस्व मंडल अजमेर के द्वारा दोस्तों की जाती है। ओ ए ऑप्शन दोस्तों आप सही करेंगे। इसी के साथ आगे चलते हैं। बहुत ही बढ़िया बढ़िया प्रश्न आपके साथ मैं डिस्कस कर रहा हूं, लाइक कर दे इस बात पर। अगला प्रश्न है, राजस्थान में तांबा, राजस्थान में तांबा मुख्यतः किन जिलों में पाया जाता है? राजस्थान में तांबा है मुख्यतः किन जिलों में दोस्तों पाया जाता है? ऑप्शन होगा झुंझुनू, अलवर और उदयपुर, यानी सी ऑप्शन दोस्तों आप सही करेंगे, झुंझुनू, अलवर और उदयपुर के अंदर पाया जाता है <clears throat> मुख्यतः।
ठीक है, अगला प्रश्न है, राजस्थान में सर्वाधिक वन क्षेत्र वाले जिले कौन से हैं? <clears throat> राजस्थान में सर्वाधिक वन क्षेत्र वाले जिले कौन से दोस्तों हैं? कौन से भी? <clears throat> Udaipur और अलवर। कौन से हैं? सर्वाधिक वन क्षेत्र यहाँ देखने को मिलता है उदयपुर में और अलवर में। <clears throat> आगे चलते हैं। अगला है कि राजस्थान में चंदनवन, राजस्थान में चंदनवन के नाम से विख्यात वन क्षेत्र कहाँ पर है? चंदनवन के नाम से विख्यात वन क्षेत्र दोस्तों कहाँ पर है बताइए। देलवाड़ा व हल्दी घाटी खमनोर युद्ध राजसमंद में है। कहाँ पर है? देलवाड़ा व हल्दी घाटी खमनोर राजसमंद के अंदर वन क्षेत्र है। ठीक है, आगे चलिए। अगला जो प्रश्न है, राज्य में थार पारकर नस्ल की गाय कहाँ पाई जाती है? कहाँ पाई जाती है थार पारकर की नस्ल गाय? ये तो आना चाहिए आपको। बाड़मेर में, जैसलमेर में, या जोधपुर में, या सांचौर में, कहाँ पाई जाती है बताओ? बताओ दोस्तों, कहाँ पाई जाती है थार पारकर नस्ल बताइए। तो जैसलमेर भी मिलती है, बाड़मेर भी मिलती है, जोधपुर में भी, सांचौर, यानी सभी चारों जगह मिलती है। यानी बी ऑप्शन दोस्तों आप सही करेंगे। ठीक है, चारों जगह मिलती है, चारों जिलों में पाई जाती है। अगला है कि राजस्थान के पूर्वी मैदान, राजस्थान के पूर्वी मैदान भाग में मिट्टी की उर्वरता बने रहने का कारण क्या है? बताओ दोस्तों कि राजस्थान के पूर्वी मैदानी भाग में मिट्टी की उर्वरता बने रहने का कारण क्या है? पहला ही ऑप्शन दोस्तों आप सही करेंगे कि प्रतिवर्ष नवीन जलोढ़ मृदा का जमाव। पहला ऑप्शन दोस्तों आप सही करेंगे। अगला जो प्रश्न है, कह रहा है कि राजस्थान का सबसे छोटा, राजस्थान का सबसे छोटा वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है? कौन सा भी? अलवर, सरिस्का अलवर। ठीक है, अगला प्रश्न है, राजस्थान किन किन जिलों में पुंगल नस्ल की भेड़ें, राजस्थान के किन किन जिलों में पुंगल नस्ल की भेड़ें मुख्यतः पाई जाती है? बताओ कहाँ पाई जाती है पुंगल नस्ल की भेड़ें? बीकानेर में भी है, नागौर में भी है और जैसलमेर भी है। तो बी ऑप्शन दोस्तों आप सही करेंगे। आगे चलिए, अगला जो प्रश्न है कि राजस्थान के किसानों एवं व्यापारियों, किसानों एवं व्यापारियों को फल व सब्जी के वैश्विक व्यापार में सक्षम बनाने हेतु टर्मिनल मार्केट कहाँ पर स्थापित दोस्तों किया गया है? कहाँ किया गया दोस्तों? जयपुर में किया गया है, मुहाना के अंदर। कहाँ पर? जयपुर में।
अगला प्रश्न है, चोकला या शेखावाटी भेड़ की नस्ल जो अच्छी ऊन प्रदान करने के लिए भारतीय मेरिनो कहलाती है, को अन्य किस नाम से जानते हैं? बताओ इसका दूसरा नाम क्या है, ये आपको बताना है। अच्छा प्रश्न है, गहराई का प्रश्न है। छापर भी कहते हैं इसको, क्या कहते हैं? इसका दूसरा नाम है वो छापर भी दोस्तों है, अब याद रखना, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मार्बल के भंडार व उत्पादन दोनों ही दृष्टि से देश में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है? बताओ भाई, प्रथम कौन सा है? जब राजस्थान की बात करें तो राजस्थान ही होगा प्रथम। क्या होगा? राजस्थान, ठीक है। अगला प्रश्न है आपके सामने कि निम्न में से कौन सी झीलें रमणीक झील योजना में शामिल की गई है? कौन सी झीलें हैं जो रमणीक झील में शामिल की गई है? बहुत ही उम्दा प्रश्न आपके सामने रखा है मैंने, बताओ कौन सी झीलें हैं जो रमणीक झील योजना में शामिल की गई हैं? बहुत ही अच्छा। जब भी दोस्तों इस प्रकार का एक प्रश्न आता है ना आपको, एक कई झीलों के नाम सीरीज में दिए होते हैं और लगभग किसी को नहीं पता होता, तो आप उस समय पहला ऑप्शन अगर तुक्का लगाते हैं ना तो बड़ा कंफर्मेशन हो जाता है, कई बार सही हो जाता है। फिर भी आपको याद होना चाहिए। तो फतेह सागर, पिछोला, अन्ना सागर, नक्की और पुष्कर, ए ऑप्शन दोस्तों आप सही करेंगे, जो वहाँ पर हमेशा लगभग लगभग ए प्रश्न ए ऑप्शन है वो सही होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न हमें दे रखा है कि हमें उपयुक्त में सही सम्मिलित करना है कि जसवंतपुरा की पहाड़ियाँ जालोर में है या कांकणवाड़ी का पठार सरिस्का में है, कालीखोह पर्वत श्रृंखला जोधपुर में है, लसाड़िया पठार जयसमंद झील के पूर्व में है। उपयुक्त में से सही सुमिलित आपको दोस्तों करना है कि कौन सा सही है, कौन सा सही है। तो जसवंतपुरा की जो पहाड़ियाँ दोस्तों जालोर में, बिल्कुल सही बात है, जालोर में है। कांकनवाड़ी का जो पठार है ना वो भी सरिस्का में है, अलवर के अंदर है बिल्कुल। और लसाड़िया का पठार अगर आप देखोगे तो जयसमंद झील के पूर्व में ये भी स्थित है, लेकिन कालीखोह पर्वत श्रृंखला ये जोधपुर में नहीं है। तो ऑप्शन पहला, दूसरा और चौथा हो जाएगा, यानी डी ऑप्शन दोस्तों आप सही करेंगे, डी ऑप्शन आप सही करेंगे। अगला प्रश्न है कि राज्य की कौन सी नदियां जो बंगाल की खाड़ी में अपना जल लेकर डालती है? कौन सी नदियां जो बंगाल में अपना जल लेकर आती है? दोस्तों चंबल, बनास, काली सिंध, काठोरी, सेसा और शेरनी, ये सारी की सारी हैं। बी ऑप्शन दोस्तों आप सही करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि बनास नदी जिस जिला समूह से नहीं गुजरती है वह कौन सा है? जहां से बनास नदी नहीं गुजरती है, बूंदी और कोटा और भरतपुर, इस समूह से दोस्तों बनास नदी नहीं गुजरती है, ठीक है। अगला प्रश्न है राज्य की कौन सी नदी जो अपना जल अरब सागर में ले जाती है, <clears throat> अरब सागर की ओर लेके जाती है, बताओ। बी ऑप्शन लूनी, माही, सोम, मेशवा, ये चारों की चारों नदियां। बी ऑप्शन दोस्तों आप सही करेंगे। तो बहुत ही अच्छे क्वेश्चन आपके सामने मैं डिस्कस कर रहा हूँ। आप जरूर कमेंट में जरूर बताएं कि कितने प्रश्न आपके सही हुए या ये प्रश्न आपने पढ़े हैं क्या पहले, ये ज़रूर बताएं दोस्तों एक बार कमेंट में। <clears throat> चलिए अगला प्रश्न है, सुमिलित कीजिए, ठीक है। <laughs> ठीक है, तो हमें चेक करना है, चार ऑप्शन आपके नीचे है। तो सूची आपको दे रखी है फर्स्ट और सूची सेकंड में जिला है, सूची फर्स्ट में सिंचाई परियोजना है, यानी तकली झालावाड़ में है, पिपलाद कोटा, लासी बारां, सुकली सिरोही, इस प्रकार से है। तो कौन सा इसमें आंसर होगा, आपको सुमिलित करना है आपको, ठीक है। तो बताइए दोस्तों, ये ऑप्शन आपके सामने है, <clears throat> किस प्रकार होगा इसका आंसर बताएं। तकली है ये कहाँ पर है? तकली जो है ये कोटा में है दोस्तों, ठीक। और पिपलाद अगर देखें तो झालावाड़ में है, तो दो और एक ऑप्शन इसके अंदर भी है और इसमें भी है, इसका मतलब ये आंसर नहीं होगा, ये नहीं होगा, इन दोनों में से होगा। लासी अगर देखें, लासी अगर देखें तो ये बारह के अंदर भी दोस्तों और सुकली आपकी सिरोह में, तो ये ऑप्शन बी ऑप्शन दोस्तों आप सही करेंगे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। किस देश की सहायता से जयपुर में अंतर्राष्ट्रीय उद्यानिकी नवाचार एवं प्रशिक्षण केंद्र की स्थापना की गई है? किसकी सहायता से बताओ दोस्तों? नीदरलैंड की सहायता से। किसकी सहायता से? नीदरलैंड की सहायता से की गई है। अगला जो प्रश्न है, खिरला व खेरा उपाला गांव किस खनिज के भंडारों के लिए प्रसिद्ध है? खिरला व खेरा उपाला गांव है वो किस खनिज के भंडारों के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों? तो यह है वोलेस्टोनाइट। क्या है? वोलेस्टोनाइट के खनिज भंडार के लिए प्रसिद्ध है। डी ऑप्शन दोस्तों आप सही करेंगे। अगला जो प्रश्न है, कह रहा है कि निम्न में असत्य कथन आपको छांटना है। असत्य कथन आपको दोस्तों छांटना है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, ठीक है, चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। तो पहला ऑप्शन आप देख सकते हैं कि पहला ऑप्शन सही है क्या, बताओ। असत्य आपको बताना है कि चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित औराई परियोजना से चित्तौड़गढ़ व भीलवाड़ा जिलों में सिंचाई सुविधा उपलब्ध करवाई जाती है क्या? बिल्कुल करवाई जाती है, ठीक है, बिल्कुल करवाई जाती है। अगला, खो परियोजना से अजमेर राजसमंद जिलों को पेयजल योजना आपूर्ति करवाई जाती है क्या?
या आकोली परियोजना से जालोर जिलों में सिंचाई उपलब्ध कराई जाती है क्या, या नर्मदा नहर परियोजना राजस्थान की पहली परियोजना जिससे संपूर्ण सिंचाई फुहारा पद्धति से किए जाने वाला प्रावधान है। तो ये भी सही है, ये भी सही है, लेकिन बी ऑप्शन बिल्कुल सत्य नहीं है, तो यही इसका आंसर होगा। असत्य बताना तो बी ऑप्शन दोस्तों आप इस पर टिक करेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र सागवान, केर और रोहिड़ा नामक वृक्षों की जड़ से बनाई जाती है? वाद्य यंत्र बताओ तो। सारंगी, सारंगी है वाद्य यंत्र जो सागवान, केर और रोहिड़ा नामक वृक्षों की जड़ से बनाई जाती है। अगला प्रश्न है, राजस्थान में बायोलॉजिकल पार्क किन किन जिलों में स्थापित है? बताओ दोस्तों, बायोलॉजिकल पार्क है वो किन किन स्थानों में दोस्तों स्थापित है, बताओ। जयपुर में भी है दोस्तों, उदयपुर में भी है और आपका जोधपुर में, जैसलमेर में नहीं है। कहाँ पर स्थापित है बायोलॉजिकल जो है वो जयपुर, उदयपुर और जोधपुर तीनों जगह है, ठीक है। अगला जो प्रश्न है इसमें डी ऑप्शन सही कर लेना भैया, डी ऑप्शन। अगला प्रश्न है, जैसलमेर जिले के अधिकांश क्षेत्र में किस प्रकार के बालू का स्तूप है? जैसलमेर के अधिकांश क्षेत्र में किस प्रकार के बालू, बालू का स्तूप आपको देखने को मिलते हैं? तो वो मिलते हैं अनुदैर्ध्य प्रकार के। किस प्रकार के? अनुदैर्ध्य प्रकार के। अच्छा क्वेश्चन, चोपड़ा झील सुना नाम पहले कभी? किस जिले में भैया चोपड़ा झील नाम सुना कभी किसी ने? चोपड़ा झील नहीं सुना तो मैं बता देता हूँ, पाली के अंदर है। कहाँ पर है? पाली में है दोस्तों। अगला है, थॉर्नवेट के अनुसार राजस्थान का अधिकांश भाग किस जलवायु प्रदेश के अंतर्गत आता है? बताइए दोस्तों, किसके अंतर्गत आता है? बी ऑप्शन दोस्तों यहाँ पे सही करेंगे। और ये थॉर्नवेट वाला थोड़ा ध्यान से कर लेना, थ्योरी के अंदर भी यहाँ से एक प्रश्न पक्का दोस्तों पूछा जाएगा। अगला है कि बाड़ी बेसिन परियोजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? बाड़ी बेसिन परियोजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो बी ऑप्शन सही करेंगे, सीकर को पेयजल उपलब्ध कराना। क्या उद्देश्य है? सीकर को पेयजल उपलब्ध कराना। अगला है, राजस्थान में चावल के सर्वाधिक उत्पादन वाले जिले कौन से हैं? अब ये क्वेश्चन तो देखो आना चाहिए आपको। चावल सर्वाधिक कहाँ पर होते हैं? हनुमानगढ़, बूंदी, बांसवाड़ा, श्री गंगानगर, ये चारों के अंदर सर्वाधिक देखने को मिलता है उत्पादन, ठीक है। लाल श्रेणी उद्योग से अभिप्राय है, लाल श्रेणी उद्योग से क्या अभिप्राय है कि सर्वाधिक प्रदूषण फैलाने वाले उद्योग, रेड लाइट, रेड सिंबल खतरे का निशान होता ना, तो लाल सर्वाधिक प्रदूषण फैलाने वाले। और जो अगला प्रश्न है, कह रहा कि धामड़ करड़ एवं अंजन, धामड़ करड़ एवं अंजन क्या चीज़ है भैया ये? ये राजस्थान की घास की किस्में, किसकी किस्में है? घास की किस्में हैं। अगला जो प्रश्न है और अंतिम प्रश्न आपके सामने कि राजस्थान में स्थित देश का ऐसा अभ्यारण्य जहां भेड़िए प्रजनन करते हैं। जब भी भेड़ियों की बात आती है ना तो याद करना, मैंने थ्योरी में पढ़ाया था, भेड़िए कुंभलगढ़ के प्रसिद्ध हैं, कुंभलगढ़ के अंदर सर्वाधिक देखने को मिलती है। तो ये थी दोस्तों आज की क्लास, कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस राजस्थान ज्योग्राफी के मैंने आपके साथ डिस्कस किए। कोशिश करूंगा कि कल एक और ज्योग्राफी पे क्लास लेके आता हूं, एक और बेहतरीन प्रश्नों का सार आपके सामने रखूंगा। जो भी मैंने क्वेश्चंस करे ये सारे के सारे बहुत महत्वपूर्ण हैं। कितने आपके सही हुए ये कमेंट में ज़रूर बताना है। क्या आपने इस, इससे पहले इस प्रकार के क्वेश्चन पढ़े थे या नहीं पढ़े थे, ये ज़रूर आप कमेंट में बताएं। और किसी प्रश्न में अगर डाउट आपको लगता है तो भी आप दोस्तों बता सकते हैं। कल इसी समय दोस्तों फिर मुलाकात होती है। जय हिंद, जय भारत।